हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. P.S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको हिकअप माने हिचकी की टॉप होम्योपैथी दवाई बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिचकी माने हिकअप एक जो है ऐसी बीमारी है जो हमको परेशान कर देती है। कुछ काम करें हिचकी आ गई, तो ये कभी-कभी क्या होता है कि अपने आप होता है, अपने आप कुछ मिनटों में ठीक होता है। अगर ये परसिस्ट करता है लंबा लंबे समय तक, एक दिन, दो दिन, चार दिन, तो आपको सीरियस हो जाना चाहिए। इसको आपको इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। आप जो है अपने डॉक्टर को दिखाकर इसकी दवाई कीजिए। तो आज मैं आपको हिकअप की टॉप होम्योपैथी दवाई बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा जो चेस्ट है और एब्डोमेन है, इसके बीच में एक डायफ्राम मसल होता है। वो जो है कभी-कभी डायफ्राम मसल हमारे रेस्पिरेशन में मदद करता है। जब किसी कारणवश ये इनवॉलंटरी कंट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम, जब इसका अपने आप कंट्रैक्शन करने लगता है, इससे क्या होता है, हमारा जो वोकल कॉर्ड है ग्लोटाइटिस, वो जो है बंद हो जाता है, तो हमको अचानक से हिकअप की आवाज़ आती है। तो पहली दवाई का नाम है हिचकी का Bryonia. पहले Bryonia में क्या होता है कि आप बैठे हैं तब आपको हिचकी नहीं आ रही है, आप चलना चालू कर दिए, आपकी हिचकी चालू हो गई। तो ये अक्सर कभी-कभी होता है। लेकिन अगर आपकी हिचकी का मेन कारण यह है कि जब हम चलते हैं तभी हमको हिचकी आने लगती है, आराम करते हैं तो ठीक हो जाती है। इसके लिए आप Bryonia, Bryonia 200 सप्ताह में एक बार कुछ दिन तक लीजिए, तो आपको चलने से जो हिचकी आती है ये ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Ranunculus Bulbosus. इसमें क्या होता है, इसकी हिचकी क्या होती है, स्पेशल ड्रंकर्स में आती है। ड्रंकर्स में स्पेस्मोडिक हिचकी आती है, आती रहती है। अब परेशान हो, हो जाते हैं कि अब क्या दवाई दें। तो अगर किसी पेशेंट में जो ड्रंकर्स हैं उनको स्पेस्मोडिक हिकअप आ रही है, लगातार हिचकी आ रही है, उनके लिए यह एक रामबाण दवाई है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Hyoscyamus. इसमें क्या होता है कि अगर हेड में चोट लग गई है, हेड में चोट लग गई है और उसके बाद में हिचकी आ रही है, तो इसमें आर्निका देने की ज़रूरत नहीं है। तो हेड में इंजरी के बाद में अगर हिकअप आ रही है, हिचकी आ रही है, तो इसके लिए आपको जो है यह दवाई एक रामबाण की तरह काम करती है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Lachesis. इसमें क्या होता है, हिचकी तो आ रही है, लेकिन उसके साथ में हिचकी तो आ रही है और नोसिया हो रही है, उल्टी हो नहीं रही है, लेकिन उल्टी होने की इच्छा हो रही है, जी मिचला रहा है। तो अगर हिकअप के साथ में नोसिया है तो इसके लिए रामबाण दवाई है। Lachesis 200 पावर में आप जो हफ्ता में एक बार लीजिए, या तो Lachesis 200, Lachesis 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लगातार लीजिए। आपकी जो है अगर हिचकी के साथ में नोसिया मिला हुआ है तो यह आपकी प्रॉब्लम ठीक होने में देरी नहीं लगेगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Tabaccum. Tabaccum 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लेना है। इसमें क्या होता है कि एक तो हिचकी आ रही है, इसके साथ में खांसी भी पीछा नहीं छोड़ती है, खांसी भी आ रही है, हिचकी भी आ रही है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको हिचकी के साथ में खांसी आ रही है, Tabaccum, Tabaccum 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लगातार लीजिए, आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी और आपका हिचकी भी ठीक हो जाएगा।
दोस्तों, अगली दवाई का नाम है स्ट्रोफेंथस मदर टिंचर। इसमें क्या होता है कि हिचकी तो आ ही रही है, उसके साथ में चेस्ट में दर्द भी हो रहा है। तो अगर हिचकी के साथ में चेस्ट में दर्द हो तो आपको चिंता करने की बात नहीं है। आप स्ट्रोफेंथस मदर टिंचर दस दस बूंद करके दो दो घंटे पर लीजिए, जब तक कि आपकी हिचकी नहीं ठीक हो जाती और आपका दर्द नहीं ठीक होता है। स्ट्रोफेंथस आप लगातार लेते रहिए, कुछ दिन तक ठीक हो जाएगी, फिर भी लीजिए कुछ दिन, क्योंकि चेस्ट में दर्द है। तो चेस्ट में दर्द के साथ जो हिचकी आती है उसके लिए स्ट्रोफेंथस एक रामबाण दवाई है। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Teucrium. इसमें क्या होता है कि हिचकी तो आ ही रही है, एक तो परेशान कर रही है, उसके साथ में कमर में दर्द हो रहा है, बैकएक हो रहा है, कमर में दर्द। तो तो हिचकी के साथ में अगर कमर दर्द मिला हुआ है तो आपको Teucrium लेना है। Teucrium 30 पावर में दो दो बूंद करके तीन दिन में तीन बार लगातार कुछ दिन तक ले लीजिए, आपका हिचकी भी ठीक हो जाएगा, आपका कमर का दर्द भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आज मैंने आपको हिकअप हिचकी की कुछ टॉप होम्योपैथी दवाई बताया। अगर आपको ट्रीटमेंट लेना है तो हमको WhatsApp में मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आशा है आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आएगा। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।